जैन दोस्तो मेरा नाम है भवी और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर दोस्तो मेरे द्वार अप्लोड किये गए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथी बेल आइकन को प्रेस कीजिए दन्यबाद सब्सक्राइब करते हैं इसका इस्तमाल इसका इसका सब्सक्राइब करके हम अपने अपर फ्रेंडे को फेंल आपके προब्यू Ginger वो भी maintained है इसी के चलते WhatsApp कुछ टाइम पहले एक feature लाया था जहां पर as a sender आपके पास option रहता है कि आप एक limited time के अंदर चाहें तो आपने भेजे हुए message को या तो delete कर सकते हैं खुद के लिए या फिर सब के लिए तो ये feature अपने आप में बहुत खास था लेकिन कभी-कभी हमें लगता है कि हम अपना notification miss कर देते हैं और हम ऐसे message as a receiver जो हमें मिले होते हैं हमें नहीं पढ़ पाते हैं और हमें सिर्फ दिखाई देता है this message is deleted deleted और हमारे मन में जिक ऐसा रहते हैं कि काश हम इस message को पढ़ पाते हैं या कोई ऐसा तरीका था जिससे कि deleted message भी हम पढ़ पाते हैं देख सकते हैं यहां मैं बता दू जो मैं आपको टेस्टिंग करके भी दिखाऊंगा आगे वह android पर है तो अगर आप भी इस तरीके से देखना चाहते हैं कि किस तरीके से आप deleted message को पढ़ सके तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं इसके लिए बड़ा ही simple steps हैं इसके करने को नहीं बोलूँगा जो कि आपकी battery consume करें आपके phone में किसी तरीके का malware introduce करें जो मैं आपको steps बता हूँगा यह android यह गूगल के द्वारा बताए हुए steps है Google के द्वारा dv facility है साथी साथ मैं आपको यह यह चीज दियर कर देना चाहता हूँ इन step को इस्तेप करके ऐसा नहीं है कि आप आज सिर्फ 5 दिन 6 दिन या 7 दिन आप कोई भी पुराना deleted message को पढ़पाएंगे इन steps को follow करने के बाद आने वाले time में अब जो message आपके notification में आये हैं और जिनको आप नहीं पढ़पाए और इस दौरान उसको भेजने वाले में delete कर दिया सिर्फ आप उनको ह करके रखना है जब आप उसको प्रेस करके रखेंगे तो आपको एक विजट करके bottom नीचे यानी की तीन options होगे उनमें एक wallpaper एक settings और एक widget करके option होगा तो widget पर आपको क्लिक करना है वहां पर जब आप उसे scroll करके थोड़ा नीचे जाएंगे तो आपको settings एक option settings shortcut दिखेगा आ यह जो मैंने आपको steps बताए हैं यह मैं आपको आगे video guide भी मैंने add किया तो वहां पर भी आप देख सकते हैं और चाहे तो आप इस video को pause करके और play करके भी steps को अपने साथ के साथ अपनी phone पर perform कर सकते हैं अब जैसा कि मैंने बताए कि आपके phone पर notification lock का shortcut बन जाएगा तो इस कारण आप उस time उस message को नहीं पढ़ पाए हो तो आप notification log में जाकर whatsapp पर sender के जो log होगा उस पर click करेंगे तो वहां पर आपको android text के अंदर वो message मिल जाएगा यहां पर मैं आपको कुछ और चीज़े बता देना चाहता हूँ पहली चीज़ आप यहां पर अगर कोई video audio file है उ आप नहीं पर पाएक time रहते तो वह text message जितने भी होंगे वहां पर आप पढ़ सकते हैं इसके लाव मैं आपको एक और खास चीज़ हो जाई हूँ कि एक तरीके से इसकी limitation में आपको बता देता हूँ इनकि आप किसी के साथ चैक कर रहे हैं और notification के थूँ आप message नहीं देख आप वह message देख पाएंगे कि इसने यह message डिलीट किया है और आकर उस message का text क्या था तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आप किस तरीके से deleted message को WhatsApp पे जो आपको आया थे आया होगा और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किजिए और अगर आपका कोई feedback है तो comment section में जरूर बताईएगा साथी साथ मैंने एक और वीडियो बनाया है जहां पर मै ने आपको बताया है कि third party application whatsapps related किस तरीके से आपके लिए नुकसान दाएगा है तो उस वीडियो का लिंक भी उपर है तो आप यहां पर देख सकते हैं दन्यवाद दोस्तों जैए